अगर आप अगर आप कोई विंडोज़ लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो उसके ट्रैक पैड के लेफ़्ट या राइट साइड पे या फिर दोनों साइड पे कुछ ना कुछ Stickers आपको देखने को मिलेंगे। आखिर क्यों यूज़ किए जाते हैं Stickers, क्या है इसके मायने और क्या होते हैं इसके डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस, चलिए जानते हैं कुछ एग्जांपल के साथ। फॉर एग्जांपल आसूस का ये लैपटॉप देखिए, इसके लेफ़्ट साइड में तीन छोटे छोटे Stickers आपको देखने को मिलेंगे। फर्स्ट जो Stickers है वो प्रोसेसर का, उसके बाद बगल वाला Nvidia का एंड आपका नीचे Microsoft का एक स्टिकर देखने। इस Stickers के कुछ फ़ायदे भी हैं, जैसे सिस्टम प्रॉपर्टीज़ बिना खोले आपको पता चल जाएगा कौन सा प्रोसेसर यूज़ हुआ है, इस पर डिस्क्रीट ग्राफिक्स है कि नहीं है, या फिर कौन से ओएस या फिर एप्लीकेशंस इस पर आपको प्री इंस्टॉल मिलेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम लोगों को देख के पता चलता है कि इस पर Intel का 11 जनरेशन प्रोसेसर यूज़ हुआ है, इसके साथ Nvidia का एक डिस्क्रीट ग्राफिक्स भी आपको मिलेगा और विंडोज़ Microsoft की तरफ से आपको एप्लीकेशंस, सेलेक्टेड एप्लीकेशंस आपको प्री इंस्टॉल मिलेंगे इस पर। तो ये है इसके फ़ायदे। इसमें मेरी समझ के तहत जितने भी ओ ई एम मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके आ, उनके अंदर एक डील होता है, पैक्ट होता है, जिसके तहत इनको ये Stickers के थ्रू एक ब्रांड को ब्रांड प्रमोट प्रमोट करना पड़ता है, एडवर्टाइज़ करना पड़ता है, जिसके तहत इन लोगों को कुछ डिस्काउंट्स भी मिलते हैं लैपटॉप मैन्युफैक्चरर्स को, जिनका जिसकी वजह से ये Stickers यूज़ करना मैंडेटरी हो जाता है और ये शॉपर्स को हेल्प भी करता है। और इसके दाएं तरफ आप जो देखोगे वो एक बॉस Stickers होता है जो कंपनी की तरफ से यूज़ किया जाता है, जिस पे model name, series name mention रहता है बेसिकली, और कुछ एडिशनल डिस्टिंक्टिव फीचर्स जो हार्डवेयर क्वालिटी फीचर्स रहता है वो मेंशन रहता है। फॉर एग्जांपल कौन सा कौन सा डिस्प्ले पैनल यूज़ किया है, कौन सा साउंड सिस्टम यूज़ किया गया है, और बैटरी बैकअप कैसा मिलेगा आपको, थिन एंड लाइट वेट है, या फिर कुछ एडिशनल फीचर्स जो इस पर्टिकुलर लैपटॉप को डिस्टिंक्टिव बनाता है दूसरे लैपटॉप से, वो सारी चीज़ें मेंशन होते हैं इस टाइप के Stickers में। यूजुअली इस टाइप के Stickers आपको सभी लैपटॉप में नहीं मिलेंगे। अगर आप थोड़े प्रीमियम रेंज के लैपटॉप्स में जाओगे तो इस टाइप के रॉ Stickers आपको देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप डेल के एक्सपीएस सीरीज़ को देख सकते हो, आसूस ज़ेनबुक वगैरह, या फिर आप मैक एप्पल के मैकबुक्स लैपटॉप्स को देख लो, उसमें जैसे ये processor stickers भी यूज़ नहीं किए जाते हैं। यूजुअली processor stickers आपको लगभग सभी लैपटॉप्स में देखने को मिलेगा, लेकिन एप्पल के लैपटॉप्स में कोई भी Stickers यूज़ नहीं किए जाते हैं क्योंकि वो ज़्यादा ध्यान देते हैं अपने एस्थेटिक्स के लुक्स के लुक्स के ऊपर, तो ये सारे Stickers एप्पल में यूज़ नहीं किया जाता है। तो ये और भी कुछ प्रोग्राम्स, लोगो प्रोग्राम्स रन करता है जो जिसके तहत Stickers प्रोवाइड किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल Intel का ईवो प्लेटफॉर्म, अगर अगर Intel का ईवो प्लेटफॉर्म का लोगो स्टिकर आपको किसी भी लैपटॉप में देखने को मिलेगा तो आप निश्चिंत होकर मान सकते हो कि इस आ, उस लैपटॉप में आई फाइव प्रोसेसर यूज़ किया गया है मिनिमम। उसके साथ साथ ये बैटरी बैकअप आपको ज़्यादा मिलेगा इस लैपटॉप में, उस लैपटॉप में। And WiFi six, Thunderbolt four port, full H D resolution screen, light weight और, और क्विक इंस्टेंट अवेक फीचर्स, बहुत सारे एडिशनल फीचर्स जो Intel का ईवो प्लेटफॉर्म के लिए मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट्स है वो सारे आपको उस लैपटॉप में मिलेगा। तो इस टाइप के लोगो प्लेटफॉर्म्स के तहत भी Stickers वगैरह यूज़ किए जाते हैं। और अगर आप डिसएडवांटेजेस की बात करोगे तो कुछ डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। जैसे कभी-कभी अगर आप एक साल या दो साल के यूज़ के बाद इस टाइप के Stickers उठने लगते हैं साइड से, जो बहुत गंदे लगते हैं यूजुअली। तो उठा देने के बाद भी कुछ रेजिड्यू रह जाता है जो आपके लैपटॉप से लुक्स को थोड़ा डर्टी बनाता है। तो that's all from my side. हाँ, thank you guys. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। और आपके क्या राय है लैपटॉप के Stickers के बारे में, please do let me know in the comment section. अगर आपको लगता है कुछ कोई चीज़ जो आपको आप बताना चाहते हो तो मेरे मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you, thank you for watching, thank you very much.